फ्रेंड्स, आज हम समझेंगे A Few और The Few के बीच में डिफरेंस। आपने बहुत सारी डिफरेंसेस पढ़ी होगी, लेकिन बार-बार आपको कुछ ना कुछ कंफ्यूजन होता है। आज मैं बिल्कुल इजी सा, बिल्कुल सिंपल सा कॉन्सेप्ट बताऊंगा कि A Few और The Few कहां इस्तेमाल होता है। जरा देखिएगा अच्छे से। देखिए, अगर हमने एक सेंटेंस लिखा, he has lost dash, अगर मैं यहां पर इसको हटा देता हूं, dash friends, he has lost dash friend he made when he was in college. And second है, I want to make dash friends. देखिए, अब हमने दो एग्जाम्पल्स आपके सामने लिखा है। अब दोनों को आप ध्यान से समझिए कि किसमें A Few आएगा और किसमें The Few आएगा। देखिए, जब हम बात करते हैं A Few और The Few की, तो थोड़ा सा समझना है। The Few हम उस नाउन के पहले लगाएंगे जिस नाउन के बारे में आपको कुछ डिस्क्रिप्शन दिया हुआ हो। अगर डिस्क्रिप्शन प्रॉब्लम करेगा तो आप समझिएगा कुछ डिटेल दिया हुआ हो, ठीक है। अगर किसी नाउन के बारे में डिटेल या डिस्क्रिप्शन दिया हुआ हो तो उस नाउन के पहले The Few आएगा, ठीक है। अगर आप एनी का सेंस देना चाहते हैं तब, या सम का सेंस देना चाहते हैं तब आप A Few का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। सम या एनी का आप सेंस देना चाहेंगे तो A Few. अब आते हैं दो क्वेश्चंस पे कि he has lost dash friends he made when he was in college and I want to, uh, I want to make, I want to make dash friends. अब ये है, अब दोनों में से हम जरा समझेंगे। अगर मैं ऊपर में आपसे बात करूं, क्या इस फ्रेंड्स के बारे में डिटेल दिया हुआ है, तो आपका जवाब आएगा जी सर बिल्कुल दिया हुआ कि he made when he was in college, उसने जब, अ, वो जब कॉलेज में था और जब बनाया था तब, यानी कि ये एक स्पेशल दोस्त की बात की जा रही है, यानी पर्टिकुलराइज कर दिया गया, तो सर The Few होगा। देखिए, अभी इसके पीछे का ना एक हिडन तरीका बताऊंगा, एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट बताऊंगा, उसको समझिएगा। And I want to make यानी सम फ्रेंड्स, मैं कुछ दोस्त बनाना चाहता हूं, यानी हमारा सेंस सम का जा रहा है, तो यहां पर आएगा A Few.
अब देखिए, अब जो राज है इन दोनों के पीछे में उनको मैं समझाता हूं जरा, ठीक है, ध्यान से जरा समझिएगा कि आ, मैं थोड़ा सा इधर आता हूं कि अगर आप ये बताना चाहें कि आर्टिकल ये और आर्टिकल द यानी एन लगा दीजिए, जो डिफरेंस इन दोनों के बीच में है, बचपन से आप पढ़ते आए हैं कि आर्टिकल ए और आर्टिकल द के बीच में डिफरेंस क्या है, तो जो डिफरेंस इसमें है वही डिफरेंस A Few और The Few के बीच में है। देखिए आपको टीचर्स कुछ इतना डरा देते हैं कि बड़ा अच्छा सा कॉन्सेप्ट सिखाने जा रहा हूं और बड़ा ये सिखाने जा रहा हूं। देखिए English में रूल्स, सॉरी कॉन्सेप्ट तो कोई बोलता ही नहीं है, रूल्स पढ़ाने जा रहा हूं, बहुत दमदार सा रूल्स पढ़ाने जा रहा हूं, ऐसा कुछ भी नहीं है, बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट है। जहां पर हम द का इस्तेमाल किस केस में करते हैं, जब किसी नाउन के बारे में हमको ऑलरेडी जानकारी होती है या स्पीकर लिसनर दोनों को जानकारी होती है, वहां पर द लगाते हैं। सेम चीजें यहां पर भी हमने किया है, ठीक है। और जब हमें सिर्फ बेसिक नॉलेज हो, जैसे हमने कहा कि कुछ दोस्त बनाना चाहते हो, पर्टिकुलर दोस्त नहीं है, कोई भी दोस्त नहीं है, तो हमने A Few लगा दिया। पॉइंट क्लियर हुआ। सिंपल एक चीज कॉन्सेप्चुअली याद रखिएगा कि जब भी आप Few का इस्तेमाल करेंगे आपको पीसीएन यानी प्लूरल काउंटेबल नाउन का इस्तेमाल करना है। I hope ये छोटे से वीडियो में आप Few और The Few के बीच में डिफरेंस आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। वीडियो को शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। Thank you.